Hello everyone, welcome to my channel. अब हम कर रहे हैं Elegy Written in a Country Churchyard Part 2। The boast of heraldry, the pomp of power, and all that beauty, all that wealth ever gave, awaits alike the inevitable hour. The paths of glory lead but to the grave. Boast मतलब डींग हाँकना, अहंकार करते हुए। हेराल्ड्री क्या होती है? वंशावली चिन्ह, जैसे सूर्यवंशी है तो सूरज का निशान, चंद्रवंशी है तो चंद्र का निशान, तो वंशावली चिन्ह होता है। पोम्प मतलब ठाठ बाट या झूठे झूठा दिखावा भी होता है, आडंबर जिसको कह सकते हैं हम। एवर मतलब कभी, इनएविटेबल जिस चीज़ को हम टाल नहीं सकते हैं कभी भी, कि वो तो होगा ही ज़रूर, जैसे कि डेथ। बट मतलब लेकिन, केवल। तो आइए इसका हिंदी में एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ऊंचे वंश चिन्ह का जो अहंकार करते हैं बहुत से लोग कि हम तो भाई ऊंचे वंश के पैदा हुए हुए हैं और हमारे पास सत्ता है, उसकी ठाट बाट है, झूठा दिखावा करते हैं, वो सुंदरता और दौलत से प्राप्त होने वाली हर चीज़ पे वो दिखावा करते हैं, लेकिन वो इस चीज़ को भूल जाते हैं कि जो इनएविटेबल आवर है, मतलब कि जो मृत्यु की घड़ी है, उसको कोई भी नहीं टाल सकता। वो सभी के लिए समान है, वो चाहे कोई ऊंचे वंश वाला है चाहे नीचे वंश वाला है, कोई सुंदर है, धनी है, गरीब है, कोई भी है, लेकिन अटल सत्य है मृत्यु, वो कभी भी जो है जाएगी नहीं और मृत्यु सभी के लिए समान रूप से प्रतीक्षा कर रही होती है। शान बान की सभी राहें केवल कब्र की तरफ ही जाती हैं, जब paths of glory lead but to the grave. तो इसका यही मतलब है कि खाम खा का आडंबर, झूठा दिखावा ना करके और जो है हमेशा मृत्यु को याद करना चाहिए, यह अटल सत्य है। चलिए अब हम चलते हैं अगली लाइनों पर। Nor you ye proud impute to these the fault, in memory over their tomb no trophies raise, where through the long drawn aisle and fretted vault the pealing anthem swells the note of praise. ये मतलब तुम प्राउड अभिमानी लोग होते हैं, इम्प्यूट दोषी ठहराना किसी को, मेमोरी मतलब कि किसी चीज़ की यादगार, टूम मतलब कब्र, ट्रॉफी होती है कि किसी चीज़ का स्मारक देते हैं हम कि ये आपने अच्छा काम किया। एसल क्या होता है कि जैसे जो दोनों साइड सीट होती हैं और उसके बीच में जो रास्ता होता है गिरजाघर में, उसको एसल बोला जाता है। फ्रेटेड होता है लकड़ी का सजावटी काम। वोल्ट गुंबद, पीलिंग मतलब कि मधुर सी आवाज़ निकालते हुए, एंथम होता है भजन, स्वेल्स मतलब फूल जाना, ऊंचा उठ जाना, नोट ऑफ प्रेज मतलब भगवान की प्रशंसा में भजन गाना। तो एक्सप्लेनेशन करते हैं अब। नोर यू और ना ही तुम ए बड़े अभिमानी लोग, तुम जो हो इस बात में उनके दोष दिखाई देने चाहिए कि उनकी कब्रें जो हैं उनके ऊपर कोई स्मारक नहीं बनाए गए हैं। मतलब कि जो गरीब लोग हैं वो अपनी कब्रों के ऊपर स्मारक उनके घर वाले नहीं बनवा पाते हैं और उनकी कब्रें ऐसी जगह पर हैं गिरजे के हॉल और उसकी गुंबद से ऊंची उठती हुई जो सुरीली भजन की आवाज़ है, लेकिन वो वहाँ तक पहुँच रही है।
इसका क्या मतलब बनता है कि कितना ही कोई गरीब या अमीर क्यों ना हो, तो उनकी जो मतलब कि भगवान का जो भजन है वो सभी के लिए समान है। वो भगवान किसी गरीबी या अमीरी को जो नहीं देखते हैं कि मैं उसी को प्राप्त होऊँगा जो गरीब होगा या जो अमीर होगा। तो जो घमंडी लोग हैं, जो अपने पैसे के बल पे हैं, उनको गरीब लोगों की कब्र का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए कि इस पर कोई स्मारक नहीं लगाया गया है कि ये किसकी कब्र है, इसने क्या अच्छा काम किया था। और जो है बेशक से उनकी कब्र पे स्मारक नहीं है, लेकिन एसल से जो बीच का रास्ता है, कुर्सियों के बीच का रास्ता है, वहाँ से जो है फ्रेटेड वॉल्ट, जो गुंबद का लकड़ी का सजावटी काम है, उसमें से आवाज़ गूंज के ऊँची उठ के उस भजन की आवाज़ जो गुंबद में से और गिरजाघर में गाई जा रही है, वो ऊँची उठ के भगवान की स्तुति जो है उनकी कब्रों तक फिर भी पहुँच रही है, चाहे वो गरीब ही क्यों ना है। तो इसीलिए कभी भी घमंड ना करते हुए किसी का भी जो है मजाक वो नहीं उड़ाना चाहिए। तो यहाँ पर जो है Thomas Gray ने हमें यही बात सिखानी चाहिए कि never we should we should never proud of our wealth, our property and our good deeds. We should always try to motivate others also, because in the eyes of God each and everyone is equal. So clear? अब हम देखते हैं next lines. Can storied urn or animated bust back to its mansion call the fleeting breath? Can honour's voice provoke the silent dust or flattery soothe the dull cold ear of death? Story मतलब कि जो कथा कहानी होती है, अर्न मतलब अस्थि कलश, जिसमें डेड जो पर्सन होता है उसकी अस्थि रखी जाती है ऐसे जो कलश के अंदर। एनिमेटेड मतलब कि सजीव, बस्ट मतलब मूर्ति या उभरा हुआ भाग जो उस अर्न के ऊपर जो एनिमेशन की गई है या कलाकारी की गई है। मैंशन मतलब भवन, और फ्लीटिंग होता है मोमेंट्री। प्रोवोक मतलब किसी को उत्साहवर्धन कर देना, उसका उसको ऐसे ही फील करवाना कि आप फिर से जीवित हो गए हैं। साइलेंट डस्ट यहाँ पर जो है डेड पर्सन के लिए यूज़ किया गया है। फ्लैटरी मतलब चापलूसी, सूद मतलब प्रसन्न करना। क्या ऐसे इंसान का अस्थि कलश जिस पर मृतक इंसान का पूरा का पूरा जीवन लिखा गया है, या फिर उस पर कोई ऐसी मूर्ति बनाई गई है जो कि बिल्कुल ऐसे लगती हो कि ये बिल्कुल जो है बिल्कुल सजीव ही कर देगी किसी चीज़ को, या फिर वो श्वास जो है वो वापस ले आएगी किसी की अगर हम प्रशंसा करते हैं तो, तो क्या वो क्या साइलेंट डस्ट जो है, जो मृत व्यक्ति है, क्या उसको वो उत्साहित करके उसको वापस से ज़िंदा ले आएगी क्या? और flattery soothe the dull cold ear of death, क्या कोई सम्मान भरे जो शब्द हैं या फिर जो बहुत ही चापलूसी भरे शब्द हैं, तो क्या वो मृत्यु के कानों को प्रसन्न कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ईयर ऑफ डेथ जो है वो कोल्ड हैं, वो ठंडे पड़ गए हैं, वो किसी की नहीं सुनती है। मतलब कि ऐसे अस्थि कलश जिस पर किसी मरे हुए इंसान का पूरा बायोग्राफी लिख दी गई हो और ऐसा लगता हो उस पर जो मूर्ति बनी हुई है या जो उस पर नक्काशी का काम किया गया है और उस पर बड़े-बड़े भवन बनाए गए हैं, तो क्या वो उसको वापस जो है इस पृथ्वी पर ले आएगी? नहीं लेके आएगी। और क्या फिर किसी को सम्मान भरे जब शब्द हम कहते हैं तो क्या वो मरी हुई इंसान को फिर से ऐसा प्रवोक कर सकती है कि वो ज़िंदा हो जाए या डेथ जो है वो उसको छोड़ के चली जाए? तो ये एक बहुत ही इम्पॉसिबल चीज़ है, ये नहीं हो सकती है। तो ऐसा जो है नहीं हो पाएगा। तो ऐसा ही यहाँ पर जो है हमारे पोइट Thomas Gray हमें समझाना चाह रहे हैं कि अस्थि कलश की जो सुंदरता है और जो चापलूसी भरे शब्द हैं वो भी डेड इंसान को वापस लेके नहीं आ सकती है। तो ये हमें ध्यान रखना होगा। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेंजा की तरफ। Perhaps in this neglected spot is laid some heart once pregnant with celestial fire, hands that the road of empire might have swayed or waked to ecstasy the living lyre. Perhaps मतलब शायद, निग्लेक्टेड मतलब जिसको हम ध्यान नहीं देते हैं, प्रेग्नेंट मतलब किसी चीज़ से कम्प्लीटली फिल्ड, और सेलेस्टियल होता है अलौकिक या दैवीय, फायर मतलब यहाँ पर वैसे उत्साह से लिया गया है, हैंड्स मतलब हाथ, रोड ऑफ एम्पायर क्या होती है कि जैसे जो एक राजदंड भी उसको कहा जा सकता है, एक जो डंडा लिए होता है कोई राजा या रानी, रोड ऑफ एम्पायर वो है, वो सत्ता का प्रतीक होता है। और स्वेड मतलब कि झुकाया या घुमाया, और वेक्ड, वेक्ड मतलब उठाना, एक्सटेसी होता है अति आनंद की सिचुएशन, लायरे मतलब वीणा, वीणा जो सरस्वती माता बजाती हैं उसको वीणा को लायरे कहते हैं। तो आइए देखते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन कि शायद इस उपेक्षित सा जो ये जगह है यहाँ पर शायद ही कोई ऐसा दिल होगा जो कि कभी ईश्वरीय उत्साह से भी भरा होता था। तो मतलब शायद यहाँ पर कोई ऐसा इंसान की भी कब्र है जिसके अंदर बहुत सारा उत्साह था और ईश्वरीय उत्साह था, मतलब कि वो भगवान के प्रति बहुत ही आशावान था। अथवा यहाँ पर कुछ ऐसे हाथ भी हो सकते हैं जो कभी जिसने दूसरों के ऊपर राज्य किया होगा या जिसने कभी किसी को झुकाया भी होगा अपनी रोड ऑफ एम्पायर से, राज सत्ता से। और waked to ecstasy the living lyre, या फिर कोई ऐसे हाथ भी होंगे जिन्होंने जो है वीणा के अंदर बहुत ही सुंदर सुंदर सी धुन बजाकर सबको जो है उसको वीणा को ही जैसे कि जीवित कर दिया हो। तो यहाँ पर ये बात की गई है कि जो कब्रिस्तान है उसमें इस तरीके के इंसान भी हैं, उनकी भी कब्र हैं जिन्होंने शायद कभी जो है भगवान का बहुत ही ज़्यादा अनुभव किया होगा, अलौकिक जो है दिव्य गुणों का जो है बहुत ही महसूस किया होगा उनको बड़े उत्साह के साथ, जोश के साथ, अलौकिक सत्ता का। और कुछ यहाँ पर ऐसे हाथों वाले इंसानों की भी कब्र हैं जिन्होंने राज सत्ता का भी सुख भोगा होगा, लोगों को अपने राजदंड के सामने झुकाया होगा। और या फिर ऐसे हाथ भी यहाँ पर हैं जिन्होंने जो है वीणा के ऊपर जो सुर बजाकर अपने हाथों से पूरे के पूरे माहौल को जैसे कि सजीव कर दिया गया होगा। परंतु उन लोगों को भी इतने अच्छे काम करने के बावजूद भी उन लोगों को भी यहाँ कब्र में दफन होना पड़ा, क्योंकि मृत्यु जो है वो एक अटल सत्य है, उसको कोई भी टाल नहीं सकता है। तो आइए अब हम करते हैं नेक्स्ट स्टेंजा जो कि लाइंस 49 टू 52 हैं। But knowledge to their eyes her ample page, rich with the spoils of time, did never unroll. Chill penury repressed their noble rage and froze the genial current of the soul. Knowledge यहाँ पर जो है सरस्वती या ज्ञान से विद्या की देवी जो है वो सरस्वती से लिया गया है। एम्पल की मतलब विशाल, स्पॉइल्स ऑफ टाइम मतलब कि समय की लूट, स्पॉइल होता है बर्बाद कर देना, और अनरोल मतलब रोल होता है किसी चीज़ को लपेट देना, और अनरोल मतलब उस चीज़ को खोल देना। चिल मतलब बर्फ़ की तरह बिल्कुल जमा देने वाली चीज़, उसको निर्दयी कहेंगे हम। पेन्योरी मतलब कि दरिद्रता का, गरीबी का देवता, जैसे हम कहते हैं सूर्य देवता, चंद्रमा, वायु, जल या फिर कुबेर जो कि धन के देवता होते हैं, वैसे ही पेन्यूरी जो है वो दरिद्र देवता हैं। रिप्रेस्ड मतलब कि दबाए रखना, नोबल रेज अच्छी आकांक्षाएं, अच्छी इच्छाएं, फ्रोज मतलब ये फ्रीज से ही बना है तो उसको भी बर्फ़ की तरह जमा देना मतलब इसका है। जिनाइल करंट आनंददायक प्रवाह, इसका मतलब है कि बहुत ही मज़ेदार जो प्रवाह होता है, करंट होता है, कोई भी चीज़ का तरंग होती है, उससे ये रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर क्या एक्सप्लेनेशन है कि जो सरस्वती हैं, किंतु जो सरस्वती हैं लेकिन उन्होंने अपना एम्पल पेज, जो बहुत ही बड़ा जो उनका पृष्ठ है, जिसमें वो युगों से बहुत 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 ज़्यादा युगों से लिखती आ रही हैं, उसको कभी भी खोल के नहीं दिखाया। मतलब कि किसके भाग्य में क्या लिखा है या किसको कितना ज्ञान है, ये कभी भी सरस्वती माता ने खोल के किसी को भी अपना विशाल का जो पेज है उसको कभी भी नहीं दिखाया है। चिल पेन्योरी जो निर्दयी दरिद्रता का जो देवता है, उसने क्या किया है कि उसने जो बहुत अच्छी आकांक्षाएं हैं, अच्छी इच्छाएं भी हैं, नोबल अच्छी जो रेज है, आकांक्षाएं हैं, उनको भी दबा दिया और साथ में क्या किया, फ्रोज कर दिया उसको। जो है जो जिनायल करंट है, आनंददायक जो सुख होता है चीज़ों का, उसको जो है दबा दिया है। इसको हम ये समझ सकते हैं कि जो भाग्य में लिखा है, जो इस भरोसे से बैठ जाते हैं, तो उनको जो है दरिद्र देवता ज़रूर जो है उनकी अच्छी तरंगों को भी दबा देते हैं। या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं, उनको ये होता है कि हमारे पास तो बहुत कुछ है तो हम क्यों काम करें, वो आलस्य से भरपूर हो जाते हैं और जो समय का जो चक्र है, स्पॉयल्स ऑफ टाइम जो है, उसको वो खोल नहीं पाते, समझ नहीं पाते। वो सरस्वती के जो बड़े बड़े पेजेस हैं, विशालकाय पेज हैं, जो किसी को नहीं दिखाती हैं, उनको समझ नहीं पाते हैं कि ज्ञान के बिना तो काम नहीं चलेगा। तो चिल पेन्योरी जो दरिद्र देवता है, जो बहुत ही क्रूर है, वो क्या करेगा कि उन इंसानों की बहुत अच्छी अच्छी जो तरंगे भी हैं उनको भी समाप्त कर देगा और उस जिनाइल करंट को, जो आनंद देने वाली तरंगे हैं आत्मा की, उनको दरिद्र देवता समाप्त कर देता है, क्योंकि वो आलस्य की तरफ लेके जाता है और आलस्य जो है वो हर चीज़ को समय के साथ अच्छी चीज़ों को समाप्त कर देता है और वो गरीबी की तरफ लेके जाता है। तो इस स्टेंजा से जो Thomas Gray हैं वो यही बताना चाहते हैं कि जो ये लोग इस कब्र में हैं वो भी इस ज्ञान को नहीं जान पाए थे कि जो सरस्वती हैं, नॉलेज की जो देवी हैं, वो कैसे काम करती हैं। आगे चलते हैं, lines 53 to 56। Full many a gem, gem of purest ray serene, the dark unfathomed caves of ocean bear. Full many a flower is born to blush unseen and waste its sweetness on the desert air. कि मतलब रे क्या होती है, चमक या रे एक किरण को कहते हैं, सीरीन होती है निर्मल पवित्र, डार्क यहाँ से जो है अंधेरे की जगह अज्ञात से लिया गया है, अनफैथम्ड मतलब जिसको नापा नहीं जा सकता, बहुत गहरा जो होगा, ब्लश मतलब कि शर्मा के मुस्कुराना। तो जो अति शुद्ध निर्मल, full many a gem of purest ray serene, gem होते हैं रत्न, जो रत्न होते हैं जैसे कि हीरा, पन्ना, मोती, तो ये जो हैं इनकी जो किरणें होती हैं वो बहुत ही पवित्र मानी जाती हैं, इसलिए जो इंसान इनको धारण करते हैं तो इनकी जो किरणें हैं वो बहुत ही सुंदर प्योर निर्मल किरणें आ रही हैं। The dark unfathomed caves of ocean bear, और ये कहाँ पर पड़ी हुए हैं ये सारे के सारे जो जैम्स हैं, रत्न हैं, ये अंधेरी गुफाओं में पड़े हुए हैं और ऐसी गुफाओं में जिनकी गहराई को नापा नहीं जा सकता, समुद्र के अंदर हैं ये। Full many a flower is born to blush unseen, और अनेक ऐसे फूल भी हैं जो कि ऐसे लगता है जिनको हमने कभी देखा भी नहीं था और वो बहुत ही ऐसे लग रहे हैं कि जैसे वो शर्मा के खिले हुए हैं और मुस्कुराहट दे रहे हैं। And waste its sweetness on the desert air, और ऐसे फूल, पहली बात तो यह है कि डेजर्ट में फूल होते ही बड़ी मुश्किल से हैं, तो उनकी वैल्यू बढ़ जाती है बहुत। और जो डेजर्ट में जो फूल होते हैं उनको बहुत लोग नहीं देख पाते हैं, क्योंकि पहले से ये होता है कि मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, और वो अपनी मीठी सुगंध को जो है ना डेजर्ट की जो एयर है उसमें ख़त्म कर देते हैं खुद को, और उसको लोग जो है उसका आनंद नहीं उठा पाते हैं। तो इस तरीके से जो है बहुत सारी चीज़ें हैं जो इंसान को पता ही नहीं है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर मिलेगी। तो इस स्टैंजा से कवि यही बताना चाहता है। आइए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेंजा पर, lines 57 to 60। Some village Hampden that with dauntless breast the little tyrant of his fields withstood, some mute inglorious Milton here may rest, some Cromwell guiltless of his country's blood. अब हैमडन जो है, जॉन हैमडन कौन है? इंग्लैंड के एक प्रसिद्ध देशभक्त थे जो चार्ल्स the first के अन्यायपूर्ण जो नीति थी ना उनकी, उनके खिलाफ थे काफ़ी, और उन्होंने लड़ाई भी की थी हैमडन ने। जॉन हैमडन उनका पूरा नाम था। The little tyrant of his fields मतलब कि उनके खेतों में कुछ जो है अत्याचार करने वाले लोग थे। विदस्टूड मतलब उनका मुकाबला उसने किया। म्यूट होता है खामोश कर देना, पता ही है आपको, रिमोट से हम टीवी को भी म्यूट करते हैं। इनग्लोरियस, इनग्लोरियस जिसकी कोई ग्लोरी नहीं है, शान नहीं है, मतलब कि गुमनाम, ऑब्सक्योर जैसा है ये शब्द। मिल्टन है अंग्रेजी के एक प्रसिद्ध कवि, English literature के एक फेमस पोइट। क्रॉमवेल जो है उस टाइम के जो बहुत ही निर्दयी और सत्ता की भूख वाले एक पॉलिटिशियन थे। तो आइए देखते हैं। Some village Hampden that the dauntless breast, हो सकता है कि इन कब्रों में कोई हैमडन भी हो, मतलब कि एक ऐसा इंसान भी हो जो इंग्लैंड का बहुत ही फेमस जो है पेट्रियोट था, देशभक्त था, जो चार्ल्स the first के खिलाफ लड़ा हो, इस तरीके का कोई पेट्रियोट भी हो, उसकी भी कोई यहाँ पर कब्र हो। और उसने क्या किया था, the little tyrant of his fields withstood, उसने क्या किया था कि वो जो है अपने आप को जो है जो, जो है खेतों से जो, जो अत्याचारी थे उनसे खुद को बचाना चाहता था और अपनी कम्युनिटी को भी बचाना चाहता था। विदस्टूड उसने उसका मुकाबला किया बहुत डट कर। किसने? हैमडन ने। Some mute inglorious Milton here may rest, और हो सकता है कि इन कब्रों में कोई मिल्टन जैसा प्रसिद्ध जो है इंग्लिश पोइट हो, और या हो सकता है उस समय का जो क्रॉमवेल था जो कि बहुत ही क्रूअल था और बहुत ही ऐसा था कि जिसको सिर्फ पॉलिटिक्स से मतलब था और उसको सिर्फ और सिर्फ राज्य ही चाहिए था, ऐसा भी इंसान हो जो कि कब्र में हो। और साथ में हो सकता है कि यहाँ कोई गुमनाम जो मिल्टन है वो, वो आराम कर रहा हो, मतलब कि वो कब्र में सदा के लिए सो गया हो, रेस्ट कर रहा हो। और जो क्रॉमवेल है जिस पर कि some Cromwell guiltless of his country's blood, मतलब कि कोई क्रॉमवेल है जिस पर अपने देश का ही रक्त बहाने का दोष ना हो, तो क्योंकि वो बहुत बड़ा एक राजनीतिज्ञ था तो उसने अपना जो है चेंज करवा दिया होगा सारा, कि राजनीति को घुमा दिया होगा। तो यहाँ पर जो अगर हम क्रक्स देखें इस स्टेंजा का तो यही है कि जो कब्र है वो किसी की भी हो सकती है, वो कोई बहुत फेमस पोइट भी हो सकता है इसके अंदर, और इस कब्रिस्तान में किसी ऐसे इंसान की भी कब्र हो सकती है जो कि बहुत बड़ा देशभक्त रहा हो, हैम्पडन की तरह, या फिर मिल्टन की तरह बहुत बड़ा पोइट रहा हो, या फिर कोई क्रॉमवेल की तरह जो है बहुत ही बड़ा, जिसको हम कहेंगे कि बहुत बड़ा पॉलिटिशियन रहा हो, तो किसी की भी कब्र हो सकती है कि तो डेथ जो है वो किसी के साथ भी पार्शियलिटी नहीं कर सकती है, वो सभी की आती ही है। तो इससे हमें ये पता चलता है। तो आइए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेंजा की तरफ, line 61 to 64। The applause of listening senates to command, the threats of pain and ruin to despise, to scatter plenty over a smiling land and read their history in a nation's eyes. Applause होता है किसी की प्रेज करना, और सीनेट होता है कि जो, अ, सभा बुलाई जाती है मंत्रियों की, थ्रेट्स होती हैं धमकी, और डिस्पाइज मतलब कि घृणा करना किसी से, स्कैटर होता है फैला देना। तो अपनी जो भाषण को सुनती हुई मंत्र, मंत्रियों की जो सभा है वहाँ पर क्या है कि वहाँ पर तालियों द्वारा प्रशंसा प्राप्त होती है। Threats of pain and ruin to despise, साथ में जो है कभी-कभी पीड़ा या विनाश संबंधी धमकियाँ भी मिलती हैं। और to scatter plenty over a smiling land, या फिर कभी-कभी समृद्धि लाकर जो देश को खुशहाल बनाने की भी बात आती है। And read their history in a nation's eyes, कि मतलब कि वो कितना ही कुछ जो है करना चाह रहे थे और वो अपनी प्रशंसा के द्वारा या धमकियों जो उन्होंने सही, या वो जो समृद्धि लाना चाहते थे, अपने देश को खुश बनाना चाहते थे, खुशहाल बनाना चाहते थे, और चाहते थे कि जो मेरा देश है वो मेरे जाने के बाद मेरा इतिहास पढ़े, तो कहीं ना कहीं वो उनके भाग्य में ही नहीं लिखा था कि वो ये सब चीज़ें कर पाएँ। उन लोगों की कब्रें भी यहाँ पर हैं। तो इससे पहले स्टेंजा में हमने पढ़ा था कि बहुत महान लोगों की कब्र है, इस स्टेंजा में हमने पढ़ा कि ऐसे लोगों की कब्र भी है यहाँ पर जो अपनी मर्जी से बहुत अच्छे काम नहीं कर पाए क्योंकि वो उनके भाग्य में नहीं था। तो यहाँ पर हम यही समझ पा रहे हैं कि Thomas Gray जो है कहना चाहते हैं कि जितना भी अपने भाषण को सुनते हुए मंत्री सभा से तालियों के द्वारा प्रशंसा चाहते थे, या फिर कोई ना कोई थ्रेट धमकी मिली होगी पेन से रिलेटेड, या फिर किसी ने ऐसी धमकी दी होगी कि हम तुम्हें तबाह कर देंगे, घृणा से भरी हुई धमकी, to scatter plenty over a smiling land, या फिर वो चाहते थे कि समृद्धि लाकर हम खुशियाँ बिखेर दें अपनी, अ, ज़मीन पर या अपने देश पर, इतनी ज़्यादा खुशहाली ला दें कि लोग जो है हमारे जाने के बाद हमारी हिस्ट्री को पढ़ें अपनी आँखों से, परंतु ये सब उनके भाग्य में नहीं लिखा था। तो उन लोगों की कब्र भी यहाँ इस कब्रिस्तान में है। तो ये हमने किया आज पार्ट सेकंड, एंड अब हम आगे भी करेंगे next part 3। Thanks for watching this video.